ये गाइस बैक टू माई चैनल दोस्तों आज मैं आपके साथ नाजशेल एंड डर्मी कूल पाउडर का रिव्यू करूंगा एंड दोनों का कंपेजन करूंगा दोनों को बताऊंगा कौन सा पाउडर बैस्ट है ये पाउडर के लिए तो दोस्तों बात की जाए नाजशेल पाउडर की तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें फ्रंट में लिखा है कि ये जो जर्म एक्सपर्ट कूल हर्बल ये आपका जर्म्स को दूर करता है और ये पका 10 रुपीज का है 20 ग्राम का है ये मैंने के अधाने हो जाते हैं बाडि में ये इससे को बचाता है इंड में लिदेज घस्ट मतलब इसमें उसमें फाइब बंद आती है सरीर की उसको आपको दूर करता है एंड इचिंग इचिंग की प्रॉब्लम जो आपकी खुजली की प्रॉड्लम होती है उसको ये दूर करता है एंड आपका जो रैसे वगरा हो जाते हैं तो रैसे को सांथ करता है एंड आपका प्रेवेंट्स प्रिकलेट जैसा इसके अप्रोटेक्ट करखता है और इन्स्ट्रक्शन से इसके बारे में दिया हुआ है इसकी मैनिफेक्टिर्ण के बारे में इसे इंगेडिन्स के बारे में लाइक एंड लाश्ट में आप देखेंगे यहाँ पर लिखा है फॉर एक्स्टरनली डूनोट अप्लाई उनकर्ट सेंड वॉंट्स मतलब इसको आपके कहीं भी अगर जैला कट अगर कुछ भी है आपके बॉड़ी पे तो ऐसी जगहें पर नहीं लगाना है इसके बात की जा प्रवाइट करता है आपको एंड फाइट बैक्टिरा में लब एक्टिया से भी फाइट करता है और प्राइजिंग प्राइजिंग की जाए तो यह 112 में लब 112 रुपय का आता है एंड वही इंडिकेशन से उसे कुछ दिये हैं आपको बर्निंग जली या कटी कोई भी मतल रहे हैं कि do not apply on cuts and wants मलब आपको वही है कि मतलब cut together अगर आपकी body में है कहीं कुछ गाओ है तो वहाँ पर आप इसको यूद नहीं कर सकते हैं एंड इसको तीन साल से कम उम्रके बच्चों को recommend नहीं करना चाहिए and वही है कि मतलब अगर आपको particular disease है ऐसा कुछ लगता है इसक अपर लिखा हुआ है जैसा कि आप देख रहे हैं कि फ्रीटाल सॉप मतलब वह तो अपने packaging की ऊपर है कब जब offer चलता है तो आपको कुछ ना कुछ इसमें मिलता है जैसा कि इसमें 50 रुपिस की बात की जाए तो वही जैसा कि आप देख रहे हैं 1-2 रुपिस की है तो आप इसको यूज कर सकते हैं अगर आपका बजट अच्छा है तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं दोनों ही समर सीजन के लिए बहुत थी बैस्ट पाड़र है जैसा कि आप देख रहे हैं तो वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक दो कर चानल सब्सक्राइब क झाल सब्सक्राइब कर दो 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 कर द